ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, अधिक मास पड़ने की वजह से इस साल सावन का महीना बहुत खास बन गया है। अधिक मास की वजह से सावन इस बार करीब उनसठ दिनों का होगा। ऐसे में इस माह में पड़ने वाले कुछ व्रत और त्योहारों की संख्या भी बढ़ गई है। इस साल सावन में आठ सोमवार, नौ मंगला गौरी व्रत, चार प्रदोष के व्रत, दो अमावस्या और दो पूर्णिमा तिथि भी पड़ रही है। ऐसे में सावन मास का दुगना लाभ आपको प्राप्त होगा क्योंकि सारे व्रत और त्योहारों की संख्या दुगनी हो गई है। आज की वीडियो में हम जानेंगे सावन मास के अधिक मास में पड़ने वाले पूर्णिमा तिथि के व्रत के बारे में। पूर्णिमा तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी और जो भक्त पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण करते हैं उन्हें व्रत कब धारण करना है। और हाँ, पूर्णिमा तिथि के दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का बहुत महत्व माना गया है, तो स्नान दान और दीप दान की पूर्णिमा कब होगी? अधिक मास में पूर्णिमा के दिन स्नान दान का शुभ मुहूर्त क्या है? और जो भक्त व्रत धारण करते हैं पूर्णिमा तिथि का, उनके लिए चंद्रमा का बहुत महत्व होता है, तो चंद्रोदय समय क्या होगा? Purnima Vrat की पूजा विधि क्या होगी? चंद्रमा को अर्घ्य किस प्रकार से देना है, किन मंत्रों के द्वारा देना है और किन वस्तुओं से देना है? आज के दिन किन किन देवी देवताओं की पूजा आराधना आपको करनी चाहिए? बहुत से भक्त हैं जो कि सत्यनारायण का व्रत करते हैं या सत्यनारायण की कथा करते हैं, तो सत्यनारायण की कथा किस दिन करनी है, व्रत कब धारण करना है, सारी जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देखिए और अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। यही एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर ही किया कीजिए। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगा दीजिए, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या कोई भी विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिए। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जानते हैं पूर्णिमा तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है। देखिए, सावन मास के अधिक मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी एक अगस्त को, यानी कि मंगलवार को सुबह तीन बजकर इक्यावन मिनट पर। मतलब पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ होगा ब्रह्म मुहूर्त के समय में मंगलवार के दिन एक अगस्त को, और एक अगस्त को ही देर रात्रि बारह बजकर एक मिनट पर तिथि समाप्त भी हो जाएगी। तो सूर्योदयकालीन तिथि के अनुसार एक August 2023 को यानी कि मंगलवार के दिन पूर्णिमा तिथि का व्रत रखा जाएगा। पूर्णिमा तिथि श्री लक्ष्मी नारायण यानी कि भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी को समर्पित होती है और चंद्रमा को समर्पित होती है, क्योंकि चंद्रमा सोलह कलाओं से युक्त होते हैं आज के दिन। और शास्त्रों के अनुसार आज के दिन सोलह कलाओं से युक्त पूर्ण चंद्रमा को अर्घ्य देने मात्र से हर प्रकार की कामना पूर्ण हो जाती है, हर प्रकार की परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाती है। तो अगर आप व्रत धारण करते हैं पूर्णिमा का तो अत्यंत ही श्रेष्ठ है। आप तो चंद्रमा की पूजा कर ही रहे होंगे, लेकिन जो भक्त व्रत नहीं कर पाते हैं किसी भी कारणवश, उन्हें भी चंद्रमा को अर्घ्य अवश्य देना चाहिए। शाम को स्नान करके और स्वच्छ कपड़े धारण करके भगवान चंद्रदेव को अर्घ्य दीजिए। दूध से अर्घ्य दिया जाता है चंद्रदेव को और इतने मात्र से ही हर प्रकार की मानसिक, शारीरिक और आर्थिक हर प्रकार की परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाती है। तो एक अगस्त को चंद्रोदय समय आपको प्राप्त होगा शाम को सात बजकर सोलह मिनट पर। तो जब चंद्रमा उदित हो जाएंगे उसके बाद आप किसी भी समय चंद्रमा को देखकर उन्हें अर्घ्य दे सकते हैं। एक अगस्त को प्रातःकाल से लेकर सुबह छह बजकर तिरपन मिनट तक प्रीति योग है, जो कि बहुत शुभ योग माना जाता है। फिर इसके बाद से आयुष्मान योग प्रारंभ हो जाएगा, जो कि पूरे दिन रहेगा और इस दिन आपको अभिजीत मुहूर्त का समय प्राप्त होगा सुबह बारह बजे से बारह बजकर चौवन मिनट तक। एक अगस्त को राहु काल का समय है शाम को तीन बजकर उनचास मिनट से शाम पाँच बजकर सत्ताईस मिनट तक। और स्नान दान के लिए सबसे शुभ मुहूर्त क्या होता है? ब्रह्म मुहूर्त का समय। तो ब्रह्म मुहूर्त का समय आपको प्राप्त होगा एक अगस्त को सुबह चार बजकर अठारह मिनट से सुबह पाँच बजे तक। ये सुबह का ब्रह्म मुहूर्त का समय है। इस समय में आप स्नान भी कर सकते हैं, दान भी कर सकते हैं, कोई भी पूजा आराधना अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में करना चाहते हैं तो बिल्कुल ये समय सबसे श्रेष्ठ है। इसके अलावा भी पूरा दिन ही श्रेष्ठ माना जाता है, तो किसी भी समय भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा आप कर सकते हैं, माँ लक्ष्मी की आराधना कर सकते हैं, सत्यनारायण भगवान की कथा आप कर सकते हैं। अच्छा, बहुत से भक्तों के प्रश्न आते हैं कि भगवान सत्यनारायण की पूजा करने का सबसे शुभ मुहूर्त क्या होता है। देखिए, वैसे तो अपने समय के अनुसार ही पूजा की जाती है, आप चाहें तो सुबह भी कर सकते हैं या शाम को भी कर सकते हैं। अगर आप किसी ब्राह्मण को बुलाकर पूजा करवाना चाहते हैं तब तो ब्राह्मण देवता खुद ही शुभ मुहूर्त बता देते हैं, लेकिन अगर आप स्वयं से कर रहे हैं तो सुबह जब आप पूजा करते हैं उस समय भी कर सकते हैं। लेकिन एक बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त है एक अगस्त का, उसे नोट कर लीजिए। सुबह नौ बजकर पाँच मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक ये सबसे शुभ मुहूर्त है भगवान सत्यनारायण की पूजा करने का। लेकिन अगर ये समय आपके अनुकूल ना हो तो आपके पास जो भी समय उपलब्ध हो अपनी सुविधा के अनुसार अनुकूल समय पर भी पूजा कर सकते हैं। बस राहु काल का ध्यान अवश्य रखिएगा। राहु काल में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता है तो स्नान दान इत्यादि या फिर कोई भी विशेष पूजा राहु काल में नहीं करनी चाहिए। अधिक मास की पूर्णिमा तीन साल में एक बार आती है। मान्यता है कि इस दिन गंगा स्नान करने से अमृत की प्राप्ति होती है, ग्रह जनित दोषों से मुक्ति मिल जाती है। अधिक मास पर अगर आप किसी भी चीज़ का दान करते हैं, जैसे कि अन्न का दान करते हैं, धन का दान करते हैं, वस्त्रों का दान करते हैं, छाता दान करते हैं, चप्पलों का दान करते हैं या फिर चावल दान करते हैं, तो इसका फल आपको जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होता है। तो इसलिए इस दिन आपको दान अवश्य करना चाहिए। अपनी इच्छा के अनुसार आप किसी भी चीज़ का दान कर सकते हैं। और हाँ, अधिक मास की पूर्णिमा पर दीप दान अवश्य कीजिएगा, तुलसी के पास, पीपल के पास, घर के मंदिर में, घर के मुख्य द्वार पर। और इसी के साथ अगर घर के आसपास कोई भी मंदिर हो, भगवान शिव का मंदिर हो, श्री हरि विष्णु का मंदिर हो या फिर देवी माता का मंदिर हो, बजरंग बली का मंदिर हो, तो कोई भी मंदिर अगर आपके घर के आसपास हो तो दीपदान अवश्य कीजिएगा।
शास्त्रों के अनुसार अधिक मास में दीपदान करने से परिवार के हर सदस्य की तरक्की के रास्ते खुल जाते हैं, हर प्रकार के बंधन खुल जाते हैं, अंधेरे में भी प्रकाश की किरण आपको प्राप्त हो जाती है दीपदान करने से। इसलिए पूर्णिमा और अमावस्या पर दीपदान करना अत्यंत आवश्यक है। तो अधिक मास लगने की वजह से सावन के महीने में आपको दो पूर्णिमा प्राप्त हो रही है। पहली पूर्णिमा एक अगस्त को है और अगली पूर्णिमा जो कि सावन मास में रक्षाबंधन की पूर्णिमा है वो मिलेगी आपको तीस अगस्त को। तो अधिक मास की पूर्णिमा से संबंधित ये जानकारी उम्मीद करती हूँ आपके लिए उपयोगी होगी। और अगर आप एकादशी के बारे में जानना चाहते हैं, पद्मिनी एकादशी का व्रत धारण करते हैं, तो पद्मिनी एकादशी की वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुकी है। अगर आपने अभी तक उसे नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए। इसी के साथ एक और जानकारी देना चाहती हूँ, अगर आप शिव पुराण की कथाएं प्रतिदिन नहीं सुन पा रहे हैं किसी भी कारणवश, तो शिव पुराण की कथाएं अवश्य सुनिए। सुबह सात बजे चैनल पर वीडियो अपलोड हो जाती है। आप लोग प्रीमियर के साथ ही वीडियो देखने का प्रयास कीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।